Welcome to our channel Study Addict. आज हम लोग क्लास सिक्स के ncert history के पुस्तक से चैप्टर नंबर दो आखेट खाद्य संग्राहक से भोजन उत्पाद तक इस चैप्टर का question answer डिस्कस करेंगे। तो चलते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन है, इन वाक्यों को पूरा करें। पहला क्वेश्चन है कि आखेट खाद्य संग्राहक गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि, यहाँ पे फिर डैश दिया हुआ है, इस डैश को हम लोग को फुलफिल करना है। तो चलिए बुक के माध्यम से इसको फुलफिल करते हैं। तो लोग इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहाँ उन्हें बारिश, धूप और हवाओं से राहत मिलती थी। तो लोग यहाँ क्यों रहते थे? तेज़ तेज़ हवा और बारिश धूप से राहत मिल सके। जिस प्रकार आज हम लोग घर का उपयोग करते हैं उसी प्रकार ये लोग गुफा का उपयोग करते थे। चलिए अगला क्वेश्चन है कि घास वाले मैदान का विकास डैश साल पहले हुआ। अब इस घास वाले मैदान का विकास कब हुआ तो देखते हैं, लगभग बारह हजार साल पहले दुनिया की जलवायु में बड़े बदलाव आए और गर्मी बढ़ने लगी। इसके परिणाम स्वरूप कई क्षेत्रों में घास वाले मैदान बनने लगे। तो कुल मिला के ये पता चल गया कि बारह हजार साल पहले घास वाले मैदान का विकास हुआ। तो इस कॉलम में हम लोग डाल देंगे कि बारह हजार साल पहले। अगला क्वेश्चन है कि खेती करने वाले लोग एक ही स्थान पर लंबे समय तक क्यों रहते थे? तो चलिए देखते हैं बुक के हिसाब से क्या कहता है कि खेती करने वाले लंबे समय तक एक ही स्थान पर क्यों रहते थे। जब लोग खेती स्टार्ट करते हैं तो इसमें कुछ दिन या महीने या फिर साल लग सकता है। इसलिए जब लोग पौधे उगाने लगे तो उनकी देखभाल के लिए उन्हें एक ही जगह पर लंबे समय तक रहना पड़ता था। बीज बोने से लेकर फसलों के पकाने तक, पौधों की सिंचाई करने, खरपतवार हटाने, जानवरों और चिड़ियों से उनकी सुरक्षा करने जैसे बहुत से काम शामिल थे। तो जो खेती करने वाले बच्चे होंगे कुछ जो जिनके पिता माता कृषक होंगे, किसान होंगे, तो उनको पता होगा कि जब हम लोग खेती करते हैं तो बीज जब बोते हैं तो उन वो फिर पौधे बनते हैं, फिर उसके खरपतवार यानी कि जो जंगल वगैरह होता है उसको समय समय पे हटाना होता है, फिर उसमें पानी समय पे देना पड़ता है। तो इसलिए जो खेती करने वाले जो कृषक थे वो एक स्थान पे रहते थे। क्यों क्यों रहते थे ये हम लोगों ने देख लिया। इस प्रकार से इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। आगे देखते हैं कि पुरातत्वविद ऐसा क्यों मानते थे कि मेहरगढ़ के लोग केवल शिकारी थे और बाद में उन, उनके लिए पशुपालन ज़्यादा महत्वपूर्ण हो गया। चलते हैं मेहरगढ़ की तरफ। तो ये रहा मेहरगढ़। मेहरगढ़ पड़ता कहाँ है इसको थोड़ा हम लोग देख लेते हैं कि मेहरगढ़ ईरान जाने वाले सबसे महत्वपूर्ण रास्ते बोलन दर्रे के पास एक हरा भरा समतल स्थान है। उसी को मेहरगढ़ का पता चल गया, आप लोग मैप से देख लें। मेहरगढ़ संभवतः वह स्थान है जहाँ के स्त्री पुरुष इस इलाके में सबसे पहले जौ और गेहूँ उगाना और भेड़ बकरी पालना सीखा था। तो कुल मिला के हम लोग पहले से जानते हैं कि पहले के लोग आखेट यानी कि शिकारी होते थे। और तो यहाँ क्या मिला है, यहाँ के साक्ष्य के हिसाब से यहाँ के लोग को मतलब पुरातत्वविद ने यहाँ के लोगों को इस प्रकार इस जैसे कि हड्डी मिली है, किसकी जानवरों की हड्डी मिली जिनमें से हिरन थे, सुअर थे, जंगली जानवर थे, भेड़ थे। तो इस साक्ष्य से यह पता चलता थी चलता है कि ये लोग आखेट थे। तो पुरातत्वविदों ने इस प्रकार से इनका पता लगाया कि ये लोग आखेट थे। और फिर जब जौ और गेहूँ उगाना, भेड़ बकरी, ये जब पालतू पालतू पशु का साक्ष्य मिला तो इससे यह पता चलता है कि ये लोग बाद में कृषक हो गए। तो आगे का क्वेश्चन क्या है? तो आगे का क्वेश्चन है कि आखिर खाद्य संग्राहक एक स्थान से दूसरे स्थान पर क्यों घूमते रहते थे? उनकी यात्रा और आज की यात्रा के कारणों में क्या समानताएँ या क्या विभिन्नताएँ हैं? चलिए देखते हैं आखेट खाद्य संग्राहक घूमते क्यों रहते थे। आखेट खाद्य संग्राहक समुदाय के लोग एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। क्यों? तो पहला कारण यह है कि यह अगर वे एक ही जगह पर ज़्यादा दिनों तक रहते तो आसपास के पौधों, फलों और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते। दूसरा कारण यह है कि जानवर अपने शिकार के लिए या फिर हिरन और मवेशी अपना चारा ढूँढने के लिए एक जगह से दूसरी जगह जाया करते थे। जानवरों का शिकार करने वाले लोग इनके पीछे पीछे जाया करते थे। उनको उनके आखे उनका आखेट करने के लिए उनके पीछे पीछे जाना होता था। तीसरा कारण यह है कि पेड़ों और पौधों में फल फूल अलग अलग मौसम में आते थे, तो ये मौसम के आधार से अपना वातावरण मतलब अपना जो स्थान था उसको चेंज करते रहते थे। अगला आ गया चौथा कारण यह था कि पानी के बिना किसी प्राणी या पेड़ पौधे का जीवित रहना संभव नहीं होता था और पानी झीलों और झरनों और नदियों में मिलता है मिलता है। तो उस समय पानी के लिए जैसे अब अभी चापाकल वगैरह है, हम लोग तमाम कृत्रिम चीज़ बना लिए हैं, तो उस समय पानी सिर्फ झरनों और नदियों में मिला करता था, जिस कारण से आखेटक को पानी के लिए इधर उधर जाना पड़ता था नदियों के पास चल के। और आगे का क्वेश्चन देखते हैं। तो आगे का क्वेश्चन क्या है? आखेट खाद्य संग्राहक आग का उपयोग किन किन चीज़ों के लिए करते थे? क्या तुम आज आग का उपयोग इनमें से किसी चीज़ के लिए करोगे? तो चलिए देखते हैं आग का उपयोग क्यों किया जाता था उस समय, कि किस चीज़ों में किया जाता था। कुरनूल गुफा, यहाँ राख के अवशेष मिले हैं। कुरनूल गुफा से राख के अवशेष मिले हैं, ऐसे संगम कल्लू से राख के साक्ष्य मिले हैं। तो इनका मतलब यह है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। ठीक, आग का इस्तेमाल कई कार्यों के लिए किया गया होगा, जैसे कि प्रकाश के लिए, मांस भूनने के लिए और खतरनाक जानवरों को दूर करने के लिए। तो आज हम लोग मांस भूनने के लिए आग का प्रयोग करते हैं, यानी कि खाना बनाने के तौर पे, और प्रकाश के लिए भी कैंडल के उपयोग में हम लोग आग का प्रयोग करते हैं। तो इस तरह से हम लोग के जीवन से आग का प्रयोग और आखेट संग्राहक के आग का प्रयोग का पता चल गया। आगे का क्वेश्चन है कि कृषक पशुपालकों का जीवन आखेट खाद्य संग्राहकों के जीवन से कितना भिन्न था, तीन अंतर बताएं। तो जहाँ तक हम लोग जानते हैं कि आखेट खाद्य संग्राहक जो थो जो थे वो इधर उधर घूमते रहते थे, वहीं जो कृषक समुदाय यानी कृषक पशुपालक जो थे वो एक स्थान पर रह के कृषक कृषि किया करते थे। दूसरा कारण यह है कि आखेट खाद्य संग्राहक गुफाओं में रहा करते थे, वहीं कृषक का खाद्य संग्राहक कृषक पशुपालक जो थे वो अपने लिए एक निवास स्थान बनाते थे, झोपड़ी टाइप का। और अगला कारण यह हो सकता है कि कृषक खाद्य संग्राहक जो थे वो अपने जीवन यापन के लिए कृषि किया करते थे, पशुपालन किया करते थे जीवन यापन के लिए। वहीं आखट आखेट खाद्य संग्राहक थे, ये वायु वातावरण के अनुसार जो पर्यावरण पर्यावरणीय चीज़ होते थे उन पर निर्भर रहते थे, मौसम के अनुकूल ये अपना स्थान बदलते रहते थे और तमाम प्राकृतिक चीज़ों पर निर्भर रहते थे। ना ही ये पशुपालक कर पशु का पालन करते थे, ना ही कृषि करते थे। ये प्रकृति के चीज़ों का आखेट करके या फिर फलों को खा के अपना जीवन यापन करते हैं। आशा करता हूँ कि इस वीडियो से आपके सारे question answer कंप्लीट हो गए होंगे। तो मिलते हैं किसी नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।